नमस्कार, Omy Tech चैनल के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं E P S ninety five pensioner के बारे में। देखिए, जनरली सुना गया था कि दो तारीख को एक बड़ी बैठक होने वाली है, जिस बैठक के दरमियान इस चीज़ का निर्णय लिया जाएगा कि दो तारीख को कहां कहां पे बैठक करना है माननीय अशोक रावत जी के द्वारा। और दो तारीख को ऐसा भी डिसीजन आया था माननीय मोदी जी के तरफ से या सरकार की तरफ से कि दो तारीख को एक डेट दिया जाएगा, जिस डेट के माध्यम से आपका पी एफ कब से मिलेगा pension, उस पर बताया गया था। दोस्तों, एक बात और मैं बता दूं कि जो सर्वोच्च न्यायालय में E P S ninety five पेंशनरों का केस चल रहा है, उस केस के बारे में क्या हुआ। देखिए, यहाँ पे स्पष्ट रूप से मैं एक पोस्ट के माध्यम से आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए कि आदरणीय सर्वोच्च न्यायालय का सही कदम किसी भी केस में वकीलों को और दोनों पक्षों को अपनी बात रखने का पूरा स्वतंत्रता है और पूरा अधिकार भी है, पर अपनी बात रखने के लिए भी एक समय की मर्यादा होनी चाहिए। माए बाप, हम E P S ninety five के केस में देश के ई पी एफ ओ उन तमाम मर्यादाओं का उल्लंघन कर तमाम निवृत्त कर्मचारियों को उनके अधिकार और सम्मान से दस को दूर रखा है और इस केस का खर्चा भारत सरकार और ई पी एफ ओ खुद के जेब से नहीं अपितु इन्हीं निवृत्त कर्मचारियों के ई पी एफ ओ में जमा राशि से किया है। यह बेहद ही निंदनीय होगा किसी भी देश के श्रम मंत्रालय और भविष्य निर्वहन संगठन के लिए। आगे है कि माए बाप, सर्वोच्च न्यायालय से विनती है भारत सरकार और ई पी एफ ओ को इस अभद्र व्यवहार के लिए तमाम निवृत्त कर्मचारियों को शीघ्र अतिशीघ्र न्याय प्रदान करने हेतु आवेदन दिए जाए, ताकि देश को महासत्ता बनाने में अपना योगदान देने वाले तमाम निवृत्त पेंशनर्स अपना बचा हुआ जीवन सम्मान से जी सकें, क्योंकि उन्होंने ही लोक प्रतिनिधि सरकारी कर्मचारियों को इतना ही योगदान दिया है इस लोकतंत्र को समृद्ध कराने में। दोस्तों, ये किस आधार पे कहा जा रहा है, ये जो पोस्ट है तो किस आधार पे आया है, इसका मैं आधारशिला आपको दिखाता हूँ। आप इसका आधारशिला देखने के बाद में बिल्कुल चौंक जाएंगे कि वास्तविक में अगर ऐसा है तो फिर E P S ninety five का केस इतना डिले क्यों, इतना लेट क्यों। तो ये रहा इसका, ये देखिए इसका आप पढ़ सकते हैं इसमें कि कोर्ट में तारीख लेने की परंपरा पर अंकुश लगेगा। तो इसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि कोर्ट में जो तारीख है उसे आप लेने पे अंकुश लगेगा। तो आइए खबर को पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं कि कितनी बार कोर्ट में तारीख लेने पे अंकुश लगेगा। तो कोर्ट में तारीख जो लेना है तो विधि मंत्रालय द्वारा गठित टास्क फोर्स ने एक मुकदमे में आधिकारिक तीन बार तारीख देने की व्यवस्था लागू करने की सिफारिश की है। तो ये जो सिफारिश है दोस्तों आगे चल के बहुत काम की चीज़ होने वाली है, क्योंकि देखिए E P S ninety five पेंशनरों का जो कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है वो अभी से नहीं, अब वो करीब छः साल से चल रहा है। एक हज़ार दिन उसके पूरे हो चुके हैं। खाली जो बैठक हो रही है बुल्ढान महाराष्ट्र में, वहाँ पे तो मैं आपको पहले भी वीडियो बना के उसमें समझा चुका हूँ। आज हम यहाँ पे ये समझ लेते हैं कि ये जो कोर्ट की तारीख पे अंकुश लगने वाला है वो किस आधार पे लगेगा और कितने दिन में लगेगा। तो यहाँ पे स्पष्ट रूप से बताया गया है कि अधिकतम तीन बार तीन ही बार आप तारीख देने की व्यवस्था लागू करने की सिफारिश की है, यानी कि एक केस को सिर्फ और सिर्फ तीन बार ही तारीख मिल सकती है, तीन बार में उसका जो फैसला है वो देना पड़ेगा। और यहाँ पे लिखा गया है कि अगर वकील तीन से ज़्यादा बार तारीख लेंगे तो हर्जाना भरना पड़ेगा। तारीख लेने से पूर्व वकील को लिखित में अर्जी देनी पड़ेगी तथा न्यायाधीश को सम ये क्या समझाना पड़ेगा कि तारीख लेना क्यों अति आवश्यक है। तो इसमें एक छोटा सा बिंदु रखा गया है कि अगर तीन बार से ज़्यादा आप रखते हैं, तारीख लेते हैं, तो आपको हर्जाना देना पड़ेगा और साथ में न्यायाधीश को यह बात को समझाना पड़ेगा, उनको इस बात से सेटिस्फेक्शन मतलब उनको पूरी तरह से एकदम अब कन्वर्ट कर देना है, उनके माइंड में चीज़ को किस तरह से भरना है कि आप तीन बार से ज़्यादा क्यों तारीख ले रहे हैं, वो बात उनके माइंड में स्पष्ट कर कर देना है। आगे लिखा है, अगर जज वकील के तर्क से सहमत नहीं होता है तो वकील को बहस करनी पड़ेगी। अगर जज साहब अगर वकील साहब के जो तर्क देते हैं उससे सहमत नहीं होते हैं तो वकील साहब को आ, क्या है कि उनसे बहस करनी पड़ेगी जज साहब से, और बहस करने के उपरांत जो डिसीजन होगा वह सुनाया जाएगा। तो मेरे हिसाब से ये जो अभी आ, सामने ये जो खबर निकल के आ रही है तो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही बढ़िया होने वाली है। अगर ये नियम के आधार पर देखा जाए तो E P S ninety five के तो बहुत सारे केसों को मतलब कि बहुत बार तारीख मिल चुकी है, तो अब उसका इस न्याय के आधार पर हो सकता है कि आने वाले चौबीस तारीख को उनका न्याय हो जाए और एक फाइनल फैसला सुनाया जाए। दोस्तों आज का अपडेट आपको कैसा लगा? अगर अपडेट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल की घंटी को जरूर प्रेस कर दें। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और किसी नए अपडेट के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।